नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रूस यूक्रेन युद्ध अप्रैल तक वापस हो जाएंगे रूसी सैनिक। यूक्रेन के राष्ट्रपति के सलाहकार ओलेक्सी एरेस्टोविच ने बुधवार को कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि अप्रैल के अंत तक यूक्रेन में चल रही जंग समाप्त हो जाएगी, क्योंकि कई क्षेत्रों में रूसी सेना की सक्रियता ठप पड़ गई है। बड़ी संख्या में रूसी सैनिक मारे गए हैं और उनके हथियार अब खत्म होने के कगार पर हैं। ओलेस्की ने कहा कि रूस का परमाणु हमला करने की संभावना भी काफ़ी कम है। एक स्थानीय टेलीविज़न पर बोलते हुए ओलेस्की ने कहा कि रूस पहले ही अपने 40 प्रतिशत हमलावर बलों को खो चुका है, इसलिए इस बात की प्रबल संभावना है कि अप्रैल माह के अंत तक यूक्रेन में चल रही जंग खत्म हो जाएगी। इससे पहले राष्ट्रपति कार्यालय की ओर से दावा भी किया गया था कि अब तक जंग में रूस के पंद्रह हजार से ज़्यादा सैनिक मारे जा चुके हैं। अब क्योंकि रूस को भी जंग में काफ़ी नुकसान हो रहा है, तो इसकी संभावना भी कम है कि वह परमाणु हमला करे। Jharkhand के सभी जिलों में बढ़ी गर्मी। राजधानी Ranchi समेत Jharkhand के सभी जिलों में तपती गर्मी ने अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। पिछले 24 घंटे के दरमियान राज्य का मौसम शुष्क रहा। Ranchi में आज का तापमान अधिकतम 36 डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम 21 डिग्री सेल्सियस रहेगा। वहीं दूसरी ओर पिछले 24 घंटे के दरमियान सबसे अधिक तापमान उनचालीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस डाल्टनगंज और सबसे कम तापमान उन्नीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस गढ़वा का दर्ज किया गया। अभिषेक आनंद ने बताया कि न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी बदलते मौसम का परिचायक है। इसी बीच मौसम विभाग के पूर्वानुमान की माने तो आज मौसम शुष्क रहेगा और आंशिक बादल भी छाए रहेंगे। वहीं 24, 25 व 26 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। अधिकतम के साथ न्यूनतम तापमान में भी बढ़ोतरी के संकेत दिए गए हैं। Jharkhand में ड्रॉप आउट बच्चों के लिए 5 अप्रैल से चलेगा मेगा अभियान। कोरोना के कारण लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने के कारण बच्चे ड्रॉप आउट न हो, इसे लेकर 5 अप्रैल से एक माह का स्कूल रुआर 2022 बैक टू स्कूल अभियान चलाया जाएगा। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने इसे लेकर सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर इस अभियान को सफल बनाने के लिए निर्देश दिए हैं। इस अभियान के माध्यम से प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों की शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित की जाएगी। साथ ही स्कूल से बाहर रह रहे बच्चों की पहचान कर उनकी स्कूलों में उपस्थिति सुनिश्चित कराई जाएगी। इस अभियान में 4 मई तक चलेगा। उन्होंने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा अभियान को लेकर तैयार अवधारणा के आधार पर निर्धारित तिथियों को कार्यक्रम संपन्न करने के लिए निर्देश दिए हैं।
ओमिक्रोन प्लस डेल्टा मिलकर ला रहे कोरोना की चौथी लहर। बीते दिनों देश में कोविड 19 मामले में उल्लेखनीय गिरावट देखने को मिली है। इस बीच दुनिया के कई देशों में कोरोना वायरस की संभावित चौथी लहर देखने को मिल रही है। इस बार ओमिक्रोन सब वेरिएंट बी ए टू ने कहर बरपाया है। यह सब वेरिएंट अधिकतम संक्रमण है और पूरे दुनिया में तेजी से फैल रहा है। इन सभी चिंताओं के बीच देश में लोग चिंतित हैं कि क्या अब भारत में कोविड 19 संक्रमण बढ़ सकता है, कोरोना की चौथी लहर आ सकती है। बता दें, देश भर में 60 वर्ष से अधिक उम्र वाले लोगों के लिए बूस्टर डोज टीकाकरण में वृद्धि की गई है। वहीं 12 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए भी कोरोना टीकाकरण की शुरुआत की गई है। हिट एंड रन से मौत पर Jharkhand सरकार आश्रितों को देगी चार लाख रुपए मुआवजा। Jharkhand की Hemant सरकार ने बुधवार को बड़ा फैसला लिया है। इसके तहत राज्य सरकार हिट एंड रन से मौत मामले में आश्रितों को चार लाख रुपए का मुआवजा देगी। सदन में भाजपा विधायकों के पूछे सवाल पर संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने यह घोषणा की है। मालूम हो कि राज्य सरकार फिलहाल घायलों को पचास हजार रुपये और मृत के आश्रितों को दो लाख रुपए मुआवजा के तौर पर देती है। बुधवार को Jharkhand विधानसभा की कार्यवाही शुरू होने के बाद भाजपा विधायक राय सिन्हा और बिरंची नारायण के राज्य सरकार से सवाल किया था कि हिट एंड रन क्षतिपूर्ति योजना को लेकर राज्य सरकार की क्या योजना है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार इस मामले में मृतक के आश्रितों को चार लाख रुपए का मुआवजा देगी। ऐसे में राज्य सरकार इस मामले को लेकर कितना गंभीर है बताएं। पेट्रोल डीजल के दाम के साथ चावल दाल सब्जी भी महंगा। रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध का असर राजधानी Ranchi में भी देखने को मिल रहा है। बता दें, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में उछाल आया तो अनाज से लेकर फल सब्जी तक के दाम आसमान छूने लगे। किचन का बजट बिगड़ गया है। एक माह में खाद्य सामग्रियों में 20 प्रतिशत तक की वृद्धि दर्ज की गई है। वृद्धि लगातार जारी है। बता दें, मोराबादी में जनरल स्टोर चलाने वाले पवन कुमार के अनुसार एक माह में रिफाइन और सरसों तेल में बीस रुपए की तेजी आई है। गढ़वा में 30 भेड़ के साथ एक वृद्ध की हत्या, एक घायल। गढ़वा जिले के मझिआंव थाना क्षेत्र अंतर्गत करकट्टा गांव क्षेत्र में लगभग 30 भेड़ के साथ एक वृद्ध की हत्या बड़ी बेरहमी से कर दी गई है। साथ ही एक वृद्ध को घायल कर दिया गया है। इस घटना के बाद क्षेत्र में सनसनी फैल गई है और घटना की जानकारी मिलते ही ग्रामीणों की भीड़ इकट्ठा हो गई। वहीं मृतक की पहचान चिरकुटही गांव निवासी सरजू पाल एवं घायल धनेश्वर पाल के रूप में हुई है। बताते चले कि दोनों भाई भेड़ चराने का काम करते थे और कांडी थाना क्षेत्र के गोसांग गांव निवासी देवमूरत राम के खेत में जो करकट्टा क्षेत्र में मंगलवार की रात भेड़ बैठाया गया था, वही यह घटना देर रात की बताई जा रही है।
Netarhat field firing range निर्माण विरोध का प्रस्ताव पारित। Netarhat Field Firing Range विरोधी केंद्रीय जनसंघर्ष समिति लातेहार गुमला की ओर से आयोजित दो दिवसीय विरोध सभा जल, जंगल और जमीन की रक्षा करने का संकल्प तथा जान देंगे पर जमीन नहीं देंगे के नारे के साथ संपन्न हो गया। इस दौरान पदयात्रा निकालकर राज्यपाल को ज्ञापन सौंपने का निर्णय लिया गया। यह पदयात्रा आगामी 21 से 25 अप्रैल 2022 तक आयोजित होगा। बता दें, विरोध सभा के अंतिम दिन पूर्व विधायक सुखदेव भगत ने संबोधित करते हुए कहा कि Netarhat Field Firing Range के प्रभावित 245 गांवों के निवासियों को संवैधानिक रूप से रहने और जीने का अधिकार है। 1932 खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर मानव श्रृंखला का निर्माण। सिद्धू कानू मुर्मू विश्वविद्यालय छात्र समन्वय समिति ने 1932 के खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर चरणबद्ध आंदोलन करते हुए बुधवार को मानव श्रृंखला का निर्माण किया। मानव श्रृंखला में एसपी कॉलेज के सामने दर्जनों छात्र शामिल हुए। छात्रों की शहर के फूलो झानो चौक से सिद्धू कानू चौक तक मानव श्रृंखला बनाने की योजना थी, लेकिन प्रशासन को जानकारी मिलते ही सब बीडीओ सदर राजेश कुमार सिन्हा नगर थाना पुलिस के साथ कार्यक्रम स्थल पर पहुंच छात्रों को समझा बुझाकर सांकेतिक रूप से मानव श्रृंखला को राजी किया। Jharkhand में कोरोना के 16 नए केस मिले हैं, जबकि 41 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 115 है। भारत में कोरोना के 1936 नए केस मिले हैं, जबकि 2524 मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतीस हज़ार दो सौ बीस है। Jharkhand सरकार का फैसला, आपातकाल में एक फोन पर पहुंचेगी 520 गाड़ियां। आपातकाल की स्थिति में एक फोन पर पूरे राज्य में 520 गाड़ियां अलर्ट मोड पर रहेगी। ये गाड़ियां पुलिस विभाग, अग्निशमन विभाग, स्वास्थ्य विभाग और अन्य ऐसी ही आपातकालीन व्यवस्था से जुड़ी सेवाओं के लिए तैनात होगी। जिस तरह की घटना को लेकर फोन आएगा उससे संबंधित गाड़ी रवाना हो जाएगी। पूरी व्यवस्था में परिवर्तन होने की संभावना देखने लगी है। राज्य में उत्तर प्रदेश की तर्ज पर राज्य स्तरीय आपातकालीन प्रतिक्रिया सहायता प्रणाली डायल 112 को सुदृढ़ किया जाएगा। इसे केवल शहरों तक ही नहीं बल्कि गांव-गांव तक सुदृढ़ व सिटीजन फ्रेंडली बनाया जाएगा। इसके लिए राज्य स्तरीय ईआरएसएस प्रबंधन का गठन आवश्यक है। Jharkhand के किसानों के लिए टोल फ्री नंबर जारी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की पहल पर शुरू किए गए किसान कॉल सेंटर से Jharkhand के किसान खेतीबाड़ी एवं योजनाओं से संबंधित अपने सवाल का जवाब और समस्याओं का समाधान पा रहे हैं, वह भी सिर्फ एक फोन कॉल पर ऑनलाइन पोर्टल एवं एसएमएस के माध्यम से। यह निःशुल्क सेवा है। किसानों की समस्याओं को लेकर संवेदनशील मुख्यमंत्री Jharkhand के किसानों की कृषि संबंधित समस्याओं एवं सुझावों से अवगत होना चाहते हैं। इसका उद्देश्य प्राप्त आंकड़ों के आधार पर किसान हित में योजना बनाकर एवं नीति निर्धारण करना है। बता दें, राज्य के किसान कॉल सेंटर के टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो एक दो तीन एक एक तीन छः पर अपनी समस्याओं एवं सुझावों को दर्ज करा सकते हैं। लालू यादव एम्स के नेफ्रोलॉजी वार्ड में शिफ्ट। लालू यादव को बुधवार की सुबह दिल्ली के एम्स से डिस्चार्ज करने के बाद दोबारा भर्ती कर लिया गया है। उनकी किडनी में संक्रमण तेजी से बढ़ने के बाद इमरजेंसी से नेफ्रोलॉजी के सी छः वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया है। यहाँ नेफ्रोलॉजी के डॉक्टर भौमिक की देखरेख में इनका इलाज चल रहा है। बता दें, मंगलवार को मेडिकल बोर्ड की सलाह पर लालू को Ranchi के रिम्स से दिल्ली रेफर कर दिया गया था। मंगलवार की रात एम्स के इमरजेंसी में रखने के बाद बुधवार की भोर में डिस्चार्ज कर दिया गया था। इसी बीच Ranchi आने के दौरान एयरपोर्ट पर उनकी तबीयत दोबारा बिगड़ गई। इसके बाद उन्हें दोबारा एम्स लाया गया। यहाँ इमरजेंसी में जांच के बाद लालू को नेफ्रोलॉजी वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया। बड़कागांव गोलीकांड की जांच जज से कराए अंबा प्रसाद। हजारीबाग जिले के बड़कागांव गोलीकांड के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और पूर्व विधायक निर्मला देवी के दोषी करार दिए जाने के दूसरे ही दिन Jharkhand विधानसभा में बड़कागांव की विधायक अंबा प्रसाद ने मांग उठाई कि इस प्रकरण की न्यायाधीश से जांच कराई जाए। उन्होंने रुधे गले से सदन से न्याय की गुहार लगाई और कहा कि पुलिस ने जानबूझकर गवाहों को डरा धमकाकर केस को फ्रेम किया और पूर्व विधायक निर्मला देवी को फंसाया। क्या घटना के दिन धरने पर बैठी विधायक निर्मला देवी हाथ में बंदूक लेकर धरना दे रही थी। विधायक अंबा प्रसाद ने सदन से आग्रह किया कि बड़कागांव गोलीकांड की न्यायिक जांच कराई जाए। आयकर विभाग ने शुरू की Jharkhand के बड़े डिफॉल्टरों पर कार्रवाई। आयकर विभाग ने राज्य के बड़े डिफॉल्टरों से तीन हजार करोड़ रुपए वसूलने की कार्रवाई शुरू कर दी है। इसके तहत अब तक 110 डिफॉल्टरों का बैंक अकाउंट अटैच किया गया है। जिन बड़े डिफॉल्टरों का बैंक अकाउंट अटैच किया गया है उसमें पूर्व मंत्री एनोस एक्का, Jharkhand ऊर्जा संचरण लिमिटेड का नाम भी शामिल है। आयकर विभाग के बड़े डिफॉल्टरों की सूची में डॉक्टर, व्यापारी, कमीशन एजेंट और राज्य व केंद्र सरकार के लोक उपक्रम शामिल हैं। सिंदरी के डी नोबली स्कूल में दसवीं के छात्रों के बीच मारपीट, एक की मौत। धनबाद स्थित सिंदरी के डी नोबली स्कूल में दसवीं की कक्षा के छात्र अस्मित प्रकाश पंद्रह वर्षीय के साथ मारपीट मामले में इलाज के दौरान मौत हो गई। सीसीटीवी कैमरे में अन्य छात्रों द्वारा अस्मित के साथ मारपीट का फुटेज साफ दिख रहा है। पुलिस मामले की जांच शुरू कर दी है। वहीं स्कूल प्रबंधन भी अपने स्तर से जांच कर रही है। बताया गया कि सिंदरी के डी नोबली स्कूल में टिफिन होने के बाद सभी छात्र अपने क्लासरूम में आए, जहां छात्र अस्मित अपनी जगह से दूसरे की जगह पर बैठ गया। इस दौरान क्लास के कुछ अन्य छात्रों ने उसे उठाने को कहा, पर अस्मित के नहीं उठने पर उसके मारपीट और धक्का मुक्की किया गया। इस मारपीट के बाद अस्मित अपने जगह पर चला गया। हालांकि इस मारपीट के दौरान क्लासरूम में कोई टीचर्स मौजूद नहीं थे।
बड़का गांव जंगल में तीन दिन से लगी आग को बुझाने का नहीं हुआ प्रयास। हजारीबाग के बड़का गांव जंगल में आग लगी हुई है, जिसके कारण हजारों पेड़ पौधे व जीव जंतु नष्ट हो गए हैं। आग की लपेट इतनी भयानक है कि 10 किलोमीटर दूर से ही दिखाई दे जाती है, लेकिन प्रशासन की संवेदनशीलता के कारण अब तक इसे बुझाने का प्रयास नहीं हुआ है। आलम यह है कि अब वन विभाग का इस ओर अब तक ध्यान नहीं गया है, न ही स्थानीय समिति के लोगों द्वारा इसे बुझाने की दिशा में कोई कदम उठाया गया। परिणाम यह है कि जंगल में लगी आग अब धीरे धीरे विकराल रूप लेने लगी है। जंगल में आग लगने के कारण जंगली पशु पक्षी त्राहिमाम कर रहे हैं। रामनवमी जुलूस की अनुमति के सवाल पर बवाल। राज्य में रामनवमी जुलूस की अनुमति के सवाल पर बुधवार को सदन में पक्ष व विपक्ष विधायकों में तकरार हुआ। विधानसभा अध्यक्ष के हस्तक्षेप के बाद मामला शांत हुआ। हजारीबाग के विधायक मनीष जायसवाल ने सदन को सूचना देते हुए कहा कि रामनवमी का त्यौहार धूमधाम से मनाया जाता है। राज्य में रामनवमी जुलूस को अनुमति देने के लिए वे पहले भी बोले हैं, आवेदन भी दिए हैं, लेकिन अब तक विचार नहीं हो सका है। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि आवेदन आया है, पर्व त्यौहार का मामला है, विधि व्यवस्था की समस्या न हो इसलिए इसे दिखवाएंगे, जो उचित होगा उसके अनुसार काम होगा। रघुवर दास पर दो माह के भीतर Hemant सरकार करेगी कार्रवाई। मेनहाट घोटाला का जिन बोतल से एक बार फिर बाहर निकल आया है। घोटाला उजागर करने वाले विधायक सरजू राय इस मामले को लेकर काफी गंभीर नजर आ रहे हैं। बता दें, चारा घोटाला की तरह इस घोटाले के दोषियों को भी सजा दिलाने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। Jharkhand विधानसभा में उन्होंने इस मामले को उठाते हुए सवाल दाग दिया कि Hemant सरकार कब तक कार्रवाई करेगी। अंततः संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम को कहना पड़ा कि सरकार मेनहट घोटाले के आरोपियों से जवाब लेकर दो माह के भीतर कार्रवाई सुनिश्चित करेगी। सरजू राय ने इस मामले को सदन में उठाते हुए पूछा कि Jharkhand सरकार भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो से माहवारी प्रतिवेदन देती है, ब्यूरो ने अपनी प्रारंभिक जांच पूरी कर ली है। रेशम उत्पादन में Jharkhand नंबर वन, अब वस्त्र निर्माण पर फोकस। तसर सिल्क के उत्पादन में पूरे देश में पहले नंबर पर मौजूद Jharkhand अब इस तमगे से आगे बढ़कर नई संभावनाओं की ओर देख रहा है। Jharkhand सरकार की कोशिश है कि कोकून उत्पादन से आगे बढ़कर इससे निर्मित रेशम के वस्त्रों के उत्पादन में भी Jharkhand आगे बढ़े और यहाँ के लोगों को रोजगार मिले। इसके तहत बुनकरों, शिल्पियों और रेशम कृषकों को विभिन्न प्रशिक्षण माध्यम से तैयार भी किया जा रहा है। इसके आगे सरकार की यह भी कोशिश है कि Jharkhand में इन कपड़ों के उत्पादन को लेकर नई कंपनियां खुले और उन्हें स्थानीय स्तर पर ही अच्छे प्रशिक्षण कामगार मिल जाए।
Ranchi एयरपोर्ट को मिला देश में दूसरा स्थान। Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को यात्रियों ने पॉजिटिव मार्किंग देने का काम किया है। यही वजह है कि यात्रियों की मार्किंग के आधार पर Ranchi एयरपोर्ट को ग्राहक संतुष्टि के पैमाने पर देश भर में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। दरअसल राष्ट्रीय स्तर की एयरपोर्ट पर उपलब्ध सुविधाओं और ग्राहक संतुष्टि के आधार पर सर्वे रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को राउंड पूरे में ग्राहक संतुष्टि सूचकांक में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को चार पॉइंट नौ सात अंक प्राप्त हुआ। वहीं राउंड एक में इस एयरपोर्ट को चार पॉइंट आठ चार अंक प्राप्त हुआ था। शिक्षा मंत्री ने सीपी सिंह से कहा, बीजेपी सरकार की तरह शिक्षकों से शराब नहीं बेचवा रहे। विधायक सीपी सिंह के सवाल पर बुधवार को मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि राज्य में कोरोना काल में कक्षा एक से पाँच तक के इकहत्तर प्रतिशत बच्चे शिक्षा से वंचित रह गए। शिक्षकों से गैर शैक्षणिक कार्य लिए जाने के आरोपों को मंत्री ने खारिज किया और कहा कि उनकी सरकार पूर्व की भाजपा सरकार की तरह शिक्षकों से शराब नहीं बेचवाती है। शिक्षकों से बीएलओ का कार्य भी स्कूल बंद करने पर ही कराया जाता है। सरकार मुर्गा मुर्गी की गिनती भी नहीं कराती। मंत्री ने सदन को भरोसा दिलाया कि आगे भी शिक्षकों से किसी भी तरह का गैर शैक्षणिक कार्य नहीं कराएँगी। उन्होंने सीपी सिंह की चुनौती को स्वीकार करते हुए कहा कि वे कमजोर नहीं हैं। राजमहल के पूर्व सांसद सोम मरांडी का रिम्स में निधन। राजमहल लोकसभा के पूर्व सांसद सह भाजपा नेता सोम मरांडी का निधन बुधवार को Ranchi के रिम्स में इलाज के दौरान हृदय गति रुकने से हो गया। वह अंठावन वर्ष के थे। परिजनों ने बताया कि वह सोमवार को किसी काम के सिलसिले से Ranchi गए थे। इस क्रम में बुधवार को अचानक दिल का दौरा पड़ा। इसके बाद उन्हें इलाज के लिए रिम्स में भर्ती कराया गया था। उनका जन्म सात जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ था। वह लिट्टीपाड़ा के रहने वाले थे। पहली बार उन्होंने भाजपा के टिकट पर वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में मात्र नौ वोट से कांग्रेस के थॉमस हांसदा को हराया था। उत्पाद सिपाही नियुक्ति मामले में सरकार से जवाब तलब। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने उत्पाद सिपाही नियुक्ति मामले में कट ऑफ डेट को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को जवाब दायर करने का निर्देश दिया। अदालत ने मामले की अगली सुनवाई के लिए 25 मार्च की तिथि निर्धारित की है। प्रार्थी अंकेश कुमार की ओर से अदालत को बताया गया कि उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के लिए वर्ष 18 में प्रक्रिया शुरू की गई थी, उसमें वह भी शामिल हुआ था, लेकिन बाद में नियुक्ति प्रक्रिया वापस ले ली गई। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने फिर से विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की। इसमें कट ऑफ डेट वर्ष 2021 रखा गया, जबकि कट ऑफ डेट वर्ष 2018 होना चाहिए।
Jharkhand में 1932 के खतियान के आधार नहीं बनेगी स्थानीय नीति और नियोजन नीति, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने विधानसभा में बुधवार को कहा है कि राज्य सरकार की प्राथमिकताओं में स्थानीय और नियोजन नीति शामिल है। हालांकि 1932 के खतियान के आधार पर इसे लागू नहीं किया जा सकता, कोर्ट इसे खारिज कर देगी। उन्होंने इस दौरान घोषणा की है कि राज्य में 350 वर्ग फीट तक के आवासों पर कोई होल्डिंग टैक्स नहीं लगेगा। इससे राज्य के लगभग पचासी हजार परिवारों को लाभ होगा। उसके साथ साथ हर महीने में 100 यूनिट तक बिजली खपत करने वाले लोगों से कोई शुल्क भी नहीं वसूलने की बात कही है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप बताएं कि क्या Jharkhand में 1932 का खतियान लागू होना चाहिए या नहीं। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.